जैहिन अभ्यास ओन्लाइन क्लास की इस नए वीडियो में मैं क्रिश्ण आप सभी का स्वागत करता हूँ आज की इस वीडियो सेक्षन में दोस्तों हम फिर से बात करने वाले हैं तैयारी करने वाले हैं अगर दोस्तों आप जो है उस को लेकर के बहुत पस्ता होगे तो वीडियो को दोस्तों लास तक जरूर देखेगा तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों मेरे साथ भी आप जो है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताते जाएं कि आपका जो है ये कितना कोशन जो है राइट आंसर बन रहा है ठीक है तो चलिए देखते हैं प्रशन दोस्तों नगरी इस थानी सासन का कौन सा लक्षन जो है चतिसगर में विद्दमान नहीं है तो उप्सन देख लेते हैं नगर निगम नगर पाली का नगर पंचायत या फिर नगर समीती तो इसके लिए राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों नगर समीती जो है अब भी चतिसगर में विद्दमान नहीं है दूसरे राज जो में बहुत जगा ये जो है नगर समीती चलता है आपने सुना होगा नगर निगम नगर पाली का नगर पंचायत तो दोस्तों इसमें क्या हो जाएगा आप जो पंचायती राज पढ़े है न उन्हीं से ही रिलेटेड है ये पंचायत पंचायती राज में से काई पर σबसे नीचे में आपको देखने को मिलता है दो स्के बाद आता है इस तरीक से क्रम में होता है इनकी चुनाओं होता है अध्यक्ष उपाध्यक्ष न का पार्शाद है चैसका 569 होता है और फिस कंश होता है तो इस तरीक се दो स्थ्वर्पर प्रशाषन बहुत लाया गया था फिर उसमें को सुधार करके 12 तरील आया गया फिर उसमें सुधार किया गया और फिर से 13 तरील आया गया तो इन सब को डिटेल में मैं एक पार्टिकुलर वीडियो प्रवाइट कर दूँगा क्योंकि उसमें बहुत सारे चैप्टर जो है बहुत सारे पॉइंट आते हैं ठीक है चलिए देखते है next question कौन सराज जो 36 गल की सीमा से लगा हुआ नहीं है तो हमको बताना है दोस्तों उत्तर दिया हुआ है उत्तर प्रदेश बिहार उडिसा और जारखंड तो इसके लिए दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बिहार ठ उत्तर में है दोस्तों उत्तर प्रदेश उडिसा जो है दोस्तों आपको पूरो में देखने को मिलेगा जारखंड आपको जो है उत्तर और पूरो में देखने को मिलेगा ठीक है उसी तरीके से अगर पश्चिम में देखें तो मध्ध प्रदेश है और महारास्ट देखने क पर आपaćे में लुग सब पाइब हैं तो आपको आपको याद रखना होगा तो रिस्ट्रा पता होगा ठीक है निमने मिल्खित में से कौन सा सैल समू सबसे प्राचीन तथा 36 गड़ की धरातलिये बनावट में प्रमुख है तो आपको पता होगा दोस्तों की जो सैल शमू हो उसको अलग-अलग भागों में विभक्त किया गया है और हम लोग अगस के जीवन काल की यह सब भी पाये जाते हैं लेकिन जो है सबसे पूराना बोला जा रहे है तो प्राचीन तम में क्या हो जाएगा आरिक्यान शेल समुझ जो है आएगा ठीक है तो चलिए देखते हैं कौन सी मिट्टी 36 गड़ में सर्वाधिक पाई जाती है तो कौन सी मिट्टी है जो 36 गड लुआ मिट्टी है या फिल लेटराइट मिट्टी है तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा लाल पीली मिट्टी हो जाएगा ठीक है तो जो सबसे ज्यादा सरवाधीक मातर में जो पाया जाता है वो है लाल पीली मिट्टी तो दोस्तों अगर इसक तास से पच्पन परतीशथ तक पाया जाता है पूरए 36 में ठीक है, और इसको समाने तॉर पर जो कहा जाता है, इसका 36 गढ़ी नाम है मटासी, एस्थानी नाम में उसके क्या पोला पूछा जाता है मटासी और इसका विस्तार 36 गढ़ भाग अथोतरी भाग में फैला हुआ है और यह सरवाधीक महत्र में पाया जाता है। अगर इसके काली मिट्टी का निर्मान की बात करने तो बेसालटी यूगते चटानों के आसाथ से निर्मित होता है जो लावा निर्मित मिट्टी होता है बारिक कन होने की करण क्या होता है यह बहुत ही बारिक होता है और इसमें जल्धारन जो चंता होता है वो सरवाधिक होता है इस वज़े से इसमें क्या होता है चीका की स्थिती हो जाती है ठीक है अब बात करते हैं लाल बलुवा जो मिट्टी होता है उसमें हलका सा बलुवा मतलब क्या होता है रेती है ना तो रेत उसमें क्या होता है उपस्थित होता है इस वज़े से क्या हो तो उसकी जिलधारन चमता कनहान मिट्टी लाल फीली मिट्टी से कम हो जाता है अगर इसका विस्तार की बात करें तो नाम से भी इसको जाना जाता है इसमें लाल रंग का जो कण होता है इस वज़े से उसमें मूरुम होने की वज़े से यह क्या होता है हलका सा लाल होता है तो यह लेटराइट मिट्टी जो है इसमें जल धारन चमता सबसे कम होता है तो आप इसको याद रखिए अगर इसके पर गंगा अपवाहतंत्र का हिस्सा है तो बिल्कुल हाँ उपर में जो है दोस्तों जो गंगा सोन अपवाहतंत्र हमने पढ़ा है जहां से दोस्तों आपका गोपाद बनास नदी आगे जाकर के सोन नदी में मिलता है और सोन नदी कहां जाकर के मिलता है गंगा नदी में जाकर के मिल जाता है तो उपर वाला हिस्सा पूरा क्या है गंगा अपवहात अन्तर है उसके बार 26 गण tiuk भाग महानदी अपवहात अन्तर का हिस्सा है बिल्कुल हाँ 36 गण का जो धमतरी सिहावा से निकल करके दोस्तों पूरा घुमते हुए पूरे मध्य 36 गल को घुमते हुए कहाँ चला जाता है उड़िसा में चला जाता है तो मध्यभाद पूरा किसका हिस्सा हो गया महा नदी अपवाहत अंतर का हिस्सा हो गया उसी तरी कि 36 गल का दक्षिन भाग जो है गुदावरी अपवाहत अंतर का हिस्सा है बिलकुल हाँ क्योंकि 36 गल की जलवाईयू समानेता कैसी है तो 36 गड़ की जलवाईयू है समानेता कैसा है सीत अधारित है सुसकपर है या फिर मांसून अधारित है या फिर आद्र है तो भाई जब भी वर्षा होती है वो मांसून के अधार पर ही होता है ठीक है तो हमारा जो 36 गड़ है वो मांसूनी अधा प्रित जलवाई यूँ है ठीक है तो ऑप्सन नंबर सा क्या हो जाएगा इसके लिए correct आंसर हो जाएगा चलिए देखते है next question नेमनी लिखित में से कौन सा दंड कारण नहीं है तो दंड कारण का जो भाग नहीं है वो कौन सा नहीं है तो कोटरी बेसीन बस्तर का पठार अभ बस्तर तो है भाई तो ये भी तो बस्तर में आएगा अभुजमारे की पहाड़ी जो कि नरायनपूर में इस्थी था ये भी डंड़ कारणे का है सोन बेसिन दोस्तों नर्मदा सोन का ये जो है हिस्सा है तो ये अलग से आजाएगा और ये जो है पूरी तरीके से मध्ध प्रदेश और 36 गर से लगा हुआ है चूंकि और ये दंड़ कारणे के पठार्व का भाग नहीं है तो आप्सन नमबर दा इस के लिए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा चलिए देखते है नेक्स्ट कोशन सुमेलित कीजिए हमको बताना है एक तरब दिया है अभ्यरण और दूसरा तरब दिया है जीला का नाम पामेड जो है दोस्तों वो दंते वाड़ा जीला में इस्तित है तो पामेड जो है कहां इस्तित है दंते वाड़ा जीला में इस्तित है और सांथ ही सांथ दोस्तों भैरम गड़ भी दंते वाड़ा में ही इस्तित है ठीक है अब बात कर लेते हैं भोरम देव स्वारी बाद तो उदंती का जो गरिया बन में जो इस्थीत है कौन सा उदंती और उसी के नीचे धमतरी में तो सीता नदी इन दोनों को मिला करके बायो रिजर्व जो है घोसित किया गया है ठीक है जहां पास सेरों का विचरन एक भैरन से दूसरा भैरन नदिक्यों के दोनों मिला हुआ है और सीता नदी जो अभैरन नहीं है उसके बीचों बीच से क्या होता है सीता नदी जो है गुजरती है यहां पर इस जो है मोर की संरक्षन राप्त हुआ है ठीक है चलिए तो इस तरीके से मैंने सुमेलित करके बता दिया यहां पास क्या हो जाएगा सीता नदी का हो जाएग दंते वाड़ा और बादल खुल का हो जाएगा जस्पूर गरिया और उदंती का हो जाएगा क्या हो जाएगा गरिया बन तो इस तरीक से करम हो जाएगा चलिए देखते हैं कौन सा सुमेलित नहीं है तो हमको जो सुमेलित नहीं है उसको बताना है अमरित धारा जल प्रपात कोरिया में है जो की हस्दो नदी पर बना है ठीक है तो ये बिलकुल करेक्ट है रानी दरहा जो है सबरी नदी पर बना है तो ये भी बिल्कुल सही है केंदई जो जल प्रपात है वो अर्पा नदी पर बना है तो ये क्या हो जाएगा गलात हो जाएगा चलिए देखते है next question निमन लिखित में से कौन सा बांध सबसे पूराना है तो भाई जो सबसे पूराना बांध है वो कौन सा है सोंडूर, सीकासार, पैरी या फिर रुद्री तो सबसे right answer जो हो जाएगा दोस्तों रुद्री बांध है तो ये जो है सबसे पूराना है अगर इ उसी समय इसी रुद्री बांध पर एक बाद में चल करके जब स्वतंतरा आंदोलन के लिए किया जा रहा था विरोध तो उसी समय इसमें एक सद्या ग्रह भी हुआ था ठीक है रुद्री बांध पर तो आप मुझे उसके बारें डिटेल में दोस्तों नीचे कमेंट बॉक् कि समझ नहीं आ रहा है तो नीचे कमेंट करके जरूर पूछ लीजेगा ठीक है जो स्टूडेंट नहीं है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नौटिफिकेशन बेलाता है जरूर रॉन कर लिजेगा क्योंकि इसी तरीके का ज्यान वर्धक वीडियो आपके लिए लगाता झाल